अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की शादी की कार्ड में बिहार की बेटी ने दी है अपनी आवाज। जी हाँ, अंबानी की शादी का कार्ड जो अपने आप में ही खास है, उसे और खास बनाया है बिहार की बेटी माधवी मधुकर की आवाज ने। तो आखिर इंडियन आइडल में रिजेक्ट हुई माधवी की प्रतिभा को कैसे पहचान मिली, इन सबसे जुड़ी तमाम बातें और जानकारियां हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से बताएंगे। उससे पहले नमस्कार, मैं स्नेहल चौरसिया और आप देख रहे हैं SachTalks. अनंत अम्बानी और राधिका मर्चेंट की शादी को लेकर तैयारियां जोरों पर है। प्री वेडिंग इवेंट के बाद अब सभी को वेडिंग का इंतजार है। सभी मेहमानों को शादी के कार्ड बढ़ चुके हैं, जो अपने आप में ही बेहद खास है और उसे और भी खास बनाया है माधवी मधुकर ने। आपको बता दें कि सोने चांदी से जरे लगभग छह लाख के कार्ड पर बिहार की बेटी माधवी मधुकर की आवाज गूंज रही है। कभी इंडियन आइडल में रिजेक्ट हुई माधवी की प्रतिभा को अंबानी परिवार ने पहचाना। नीता अंबानी को उनकी आवाज काफी पसंद आई। उन्होंने माधवी से संपर्क किया। भागलपुर की माधवी को जब इस मंथ के लिए पहला मेल आया तो उन्होंने इग्नोर कर दिया। उन्हें लगा ये फेक मेल है। वहीं माधवी ने बताया कि उन्हें एक मेल आया जिसमें उनके गाय मंत्र को अनंत अम्बानी और राधिका मर्चेंट की शादी के कार्ड और विवाह के दिन इस्तेमाल करने की परमिशन मांगी गई थी। उन्होंने जब ये मेल देखा तो उन्हें फ्रॉड लगा। इस कारण उन्होंने इस मेल को इग्नोर किया। अगले दिन उनके किसी टीम मेंबर ने कहा किसी कॉन्सर्ट के लिए कॉल आएगा। जब माधवी ने कॉल रिसीव किया तो बोला गया कि वो रिलायंस की तरफ से बोल रहे हैं। माधवी को लगा कि रोज की तरह कोई रिलायंस जियो को लेकर कंपनी की तरफ से कॉल कर रहा है। फिर आगे बात करने पर उन्होंने बताया कि वो mukesh ambani की टीम से बोल रहे हैं। माधवी का गाया विष्णु सहस्त्र नाम मंत्र नीता अंबानी को काफी पसंद आया है और उन्होंने अपने घर के पुरोहितों से भी इसके बारे में बात की है। इसलिए वो माधवी से शादी की कार्ड और विवाह में वरमाला से लेकर सिंदूरदान तक उनके गाय मंत्र को इस्तेमाल करने की परमिशन चाहते हैं। माधवी को पहले तो इस बात पर यकीन नहीं हुआ था। फिर उन्होंने उनके टीम मेंबर से पूछा कि आखिर वे लोग उन तक कैसे पहुंचे। तब उन्होंने बताया कि वे लोग ऐसे ही किसी मंत्र की तलाश में इंटरनेट पर सर्च कर रहे थे तो अचानक माधवी का गाया मंत्र दिखा और सभी ने उसे रिकमेंड किया। माधवी के हाँ करने के बाद अंबानी परिवार की ओर से माधवी को उनके गीत के लिए पैसों का ऑफर भी दिया गया, लेकिन उन्होंने सम्मानपूर्वक इनकार कर दिया। माधवी ने कहा कि यह पुण्य का काम है और किसी भी धर्म के काम के लिए उनका गाया मंत्र इस्तेमाल हो रहा है, यही बहुत बड़ी बात है। माधवी ने बताया कि इस विष्णु सहस्त्र नाम मंत्र की खासियत यह है कि इसमें भगवान विष्णु के हजार नाम हैं। इन्होंने इस मंत्र को करीब दो साल पहले गाकर अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया था। आधे घंटे के इस मंत्र के कुछ भाग को ही शादी की कार्ड में इस्तेमाल किया गया है। आपको बता दें कि छत्तीस साल के माधवी बिहार के भागलपुर की रहने वाली है। माधवी ने बताया कि उन्होंने गाने की कभी कोई ट्रेनिंग नहीं ली है। हालांकि बचपन से इस चीज का काफी शौक रहा है। दादी पूजा पाठ या घर के शादी समारोह में कोई गीत गाती थी तो मुझे काफी अच्छा लगता था और मैं बड़े ध्यान से सुनती थी। वहीं अपने भजन को लेकर माधवी ने बताया कि उनकी लाइफ में एक ऐसा समय अभी आया जब वो पूरी तरह से हताश हो गई थी और बीमार रहने लगी थी। इन सभी चीज से बाहर निकलने के लिए उन्होंने भगवान की शरण का सहारा लिया। वो भगवान के मंत्र जाप करती रहती थी, जिससे उन्हें पॉजिटिव एनर्जी मिलती थी। उनके पति ने उन्हें काफी मोटिवेट किया और उनके गायन को और तराशने के लिए कहा। उन्होंने 2014 में एक यूट्यूब चैनल बनाकर ऐसे ही छोड़ दिया, पर उसमें कुछ अपलोड नहीं किया। वहीं 2019 में कोरोना के दौरान उन्होंने अपने चैनल पर एक मैथिली गाना गाकर डाला, फिर आगे संस्कृत में भजन, मंत्र, गीत गाकर डालने लगी। आज माधवी के गायक श्रोतम को दो करोड़ से अधिक बार लोग देख चुके हैं। उनका गायक कृष्णाष्टकम कोरोना के समय काफी वायरल हुआ था। माधवी ने अपने एंटरप्रेन्योर पति पीयूष झा के साथ मिलकर अपने एक म्यूजिक बैंड की टीम बनाई है, जिसका नाम मधुरम वृंद रखा है। उन्होंने पुरी के शंकराचार्य स्वामी निश्चलानंद से दीक्षा भी ली है। इतना ही नहीं, माधवी की आवाज रामलला के प्राण प्रतिष्ठा में भी गूंजी है। अयोध्या के अमृत महोत्सव के दौरान माधवी को गाने के लिए निमंत्रण भेजा गया था। इसके अलावा पंचायत तीन वेब सीरीज में भी उनका मैथिली में गाया कृष्ण भजन इस्तेमाल किया गया है। माधवी अब संस्कृत भाषा को दुनिया के कोने-कोने में अपने गानों के माध्यम से पहुंचाना चाहती हैं। वो भोपाल के शंकर न्यास संस्कृत विभाग से जुड़कर शंकर दूतों को शंकर गाना भी सिखा रही हैं। बाकी आपको बिहार की बेटी माधवी के लिए क्या कुछ कहना चाहते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।